Hello everyone, welcome to Vidyashri Academy. I hope you are doing well. आज हम डिस्कस करने वाले हैं भारत के प्रमुख शोध संस्थान और उनके स्थानों की सूची। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, MPPSC और वेरियस वन डे एग्जाम में भी इससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं। स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट जो इंस्टीट्यूट है वो है भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान, जो कहाँ पर स्थित है? नई दिल्ली में स्थित है। जहाँ पर ट्रिक की ज़रूरत होगी हम वैसे पढ़ेंगे, रिलेट करके पढ़ेंगे, बट हमें याद होना चाहिए। सेकेंड नंबर पर है केंद्रीय गन्ना अनुसंधान संस्थान, ये कहाँ पर है? कोयम्बटूर। तो अगर आप गन्ने का जूस पीने जाएंगे तो उसको हमेशा क्या करते हैं, कूट कूट के उसका जूस निकालते हैं। तो हमें कैसे याद होगा कि केंद्रीय गन्ना अनुसंधान कहाँ पर स्थित है? कोयम्बटूर में स्थित है। थर्ड नंबर पर है तम्बाकू अनुसंधान संस्थान राजमुंदरी। राजमुंदरी केंद्रीय तम्बाकू अनुसंधान संस्थान। तो राज नाम का लड़का है, मुंदरी मतलब अंगूठी पहन के जाता है और दुकान वाले को बोलता है भाई तम्बाकू दे दे, मतलब केंद्रीय तम्बाकू अनुसंधान कहाँ पर है? राजमुंदरी। राजमुंदरी कहाँ आता है आपको कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना है। थर्ड नंबर पर है भारतीय चीनी तकनीकी संस्थान। भारतीय चीनी तकनीकी संस्थान कहाँ पर स्थित है? तो ये स्थित है कानपुर में। चीनी तकनीकी संस्थान है कानपुर में। चौथे नंबर पर हम बात करते हैं भारतीय डेयरी अनुसंधान संस्थान। तो डेयरी, डेयरी के लिए कौन सा स्टेट फेमस है? तो हमें याद है कि हरियाणा फेमस है। तो करनाल कहाँ आता है? हरियाणा में आता है। और नाल, आपको याद है जैसे जो गाय बैल रहते हैं उनको भी नाल पहनाई जाती है, तो हम ऐसे डेयरी अनुसंधान से याद कर सकते हैं कि ये कहाँ पर स्थित है? करनाल में स्थित है। केंद्रीय चमड़ा अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है? चेन्नई। चेन्नई। तो चमड़ा, चमड़ा का यूज़ करके नई नई चीज़ें बनाते हैं, बेल्ट बनाते हैं, पर्स बनाते हैं। तो चमड़ा अनुसंधान केंद्र कहाँ पर स्थित है? चेन्नई में स्थित है। इसके बाद हम बात करते हैं केंद्रीय औषधि अनुसंधान संस्थान लखनऊ। तो औषधि अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है? लखनऊ। तो लाखों प्रकार की नई नई दवाएं औषधियों से बनाई जाती हैं, नई नई औषधियाँ हैं लाखों प्रकार की, कहाँ पर? लखनऊ में। केंद्रीय मौसम विज्ञान संस्थान तो नई दिल्ली में है। अब नई दिल्ली में आपने देखा होगा क्योंकि ये कैपिटल भी है और यहाँ पर मौसम बदलता रहता है, सर्दियों में बहुत ज़्यादा पोल्यूशन होता है, गर्मियों में अत्यधिक गर्मी होती है, तो इसलिए मौसम विज्ञान का जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ पर बनाया गया है? नई दिल्ली में बनाया गया है। नेक्स्ट है केंद्रीय धातु विज्ञान अनुसंधान संस्थान, जो कहाँ पर स्थित है? जमशेदपुर। अब जमशेदपुर में बहुत सारी इंडस्ट्रीज़ हैं, तो धातु मेटल का यूज़ वहीं पर होगा, तो धातु विज्ञान प्रयोगशाला कहाँ पर स्थित है? जमशेदपुर में। क्या हम पढ़ते जा रहे हैं या हमारे दिमाग में भी कुछ जा रहा है? इसको टेस्ट करने के लिए हम फिर से रिकॉल करते हैं। कृषि अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है? नई दिल्ली में है। और अभी हमने नई दिल्ली में एक और पढ़ा कृषि, तो कृषि की निर्भरता मौसम पर रहती है, मतलब मौसम विज्ञान संस्थान और कृषि अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित होंगे? दिल्ली में स्थित होंगे।
गन्ना को हमने कैसे याद किया था? गन्ना को हम कूट कूट के यूज़ करते हैं। तो गन्ना अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है? ये आपको बिना देखे याद होना चाहिए कि ये स्थित है कोयम्बटूर में। फिर हमने औषधि को याद किया था। औषधि में कैसे गुण होते हैं? औषधि में लाखों गुण होते हैं, तो मतलब ये कहाँ पर होगा? लखनऊ में होगा। फिर हमने चमड़ा को याद किया था। चमड़ा से क्या बनाते हैं हम? नई नई चीज़ें बनाते हैं, इसका मतलब ये चेन्नई में होगा। इसके अलावा और हमने क्या याद किया है? हमने याद किया डेयरी। तो डेयरी कहाँ पर स्थित है? डेयरी तो क्या बढ़ते हैं? गाय बैल की हम नाल बांध देते हैं, मतलब ये कहाँ पर स्थित है? करनाल हरियाणा में स्थित है। इसके अलावा धातु विज्ञान अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है? तो ये जमशेदपुर में स्थित है। इतना हम याद कर चुके हैं। राज नाम का लड़का मुंदरी पहन के बोलता है तमाकू दे दो, मतलब केंद्रीय तमाकू अनुसंधान का संस्थान कहाँ पर स्थित है? राजमुंदरी में स्थित है। आपको सिर्फ एक से दो बार ये लेक्चर सुनना है और ये सारे के सारे नाम आपके दिमाग में याद हो चुके होंगे, ये मेरी गारंटी है। नेक्स्ट है कपड़ा उद्योग अनुसंधान संस्थान। तो आप सभी जानते हैं कि इसको कपड़ा राजधानी भी कहा जाता है, अहमदाबाद। अहमदाबाद कहाँ आता है? तो ये गुजरात की कैपिटल है। तो आपको याद रखना है कि कपड़ा अनुसंधान, कपड़ा बहुत ही अहम रोल प्ले करता है अपनी लाइफ में। तो आप ऐसे भी याद कर सकते हैं कि कपड़ा अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है? अहमदाबाद में स्थित है। फिर राष्ट्रीय प्रतिरोधक विज्ञान संस्थान। तो प्रतिरोधक विज्ञान संस्थान, अगर हमें क्या करना है, किसी भी चीज़ का प्रतिरोध करना है तो कहाँ अनशन करने हम कहाँ जाएंगे? दिल्ली जाएंगे। तो प्रतिरोधक विज्ञान अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है? तो ये भी नई दिल्ली में स्थित है। नेक्स्ट है भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र, इसे बार्क भी कहा जाता है, तो ये ट्रॉम्बे में है, ये तो आपको पहले से ही याद होगा। फिर भारतीय पेट्रोलियम संस्थान देहरादून। देखिए अगर आपको पेट्रोलियम उत्पाद देखना है कि कहाँ पर है, तो पेट्रोलियम की खोज करने के लिए आपको कभी भी पेट्रोलियम आप, आपके शहर के नज़दीक नहीं मिलेगा, आपको दूर दूर तक खुदाई करनी पड़ेगी। तो दूर, तो देहरादून में क्या है? पेट्रोलियम अनुसंधान संस्थान है, आप ऐसे याद कर सकते हैं। इसके बाद बात करते हैं भारतीय अखिल आयुर्वेद संस्थान की। तो इसके पहले हमने याद किया था कि कृषि, मौसम और अब आएगा आयुर्वेद। तो अखिल भारतीय आयुर्वेद संस्थान कहाँ पर स्थित है? ये नई दिल्ली में स्थित है। अभी तक हमने मुंबई का एक भी इंस्टीट्यूट नहीं पढ़ा, अब मुंबई का पहला इंस्टीट्यूट आया है Tata institute of fundamental research, जो कहाँ पर स्थित है? मुंबई में स्थित है। अब फंडामेंटल रिसर्च, फंडामेंटल रिसर्च करने के लिए हम बहुत ही बड़ा शहर देखेंगे, महानगर देखेंगे, मतलब मुंबई में जाएंगे। फिर केंद्रीय खाद्य औद्योगिक प्रौद्योगिकी अनुसंधान संस्थान, ये मैसूर में है। तो खाद्य, अब मैसूर जैसे ही आया तो आपको याद होगा एक दाल होती है जैसे हम बोलते हैं मसूर की दाल, तो ये क्या है? ये खाद्य पदार्थ है, इसको हम खाते हैं। तो खाद्य प्रौद्योगिकी अनुसंधान संस्थान कहाँ होगा? मैसूर में होगा। फिर केंद्रीय भवन निर्माण अनुसंधान संस्थान, ये रुड़की में आता है।
केंद्रीय भवन निर्माण अनुसंधान संस्थान। तो जब भी आप अपना घर बनवाएंगे, अपना भवन बनवाएंगे, तो आप कहेंगे इंजीनियर से कि भाई ऐसा घर बनाइए जो एकदम बुंदेलखंडी में बोला जाए तो लुढ़के ना, मतलब एकदम अच्छा घर चाहिए उनको। तो रुड़की, लकड़ी, ऐसा कुछ करके आप इसको याद कर सकते हैं। ये कहाँ पर स्थित है? ये स्थित है केंद्रीय भवन निर्माण अनुसंधान संस्थान रुड़की में है। फिर केंद्रीय कांच और मृत्तिका अनुसंधान संस्थान, तो कांच कोलकाता, ऐसे याद कर लीजिए कांच कोलकाता, तो ये वाला इंस्टीट्यूट कोलकाता में स्थित है। केंद्रीय विद्युत रसायन अनुसंधान संस्थान कराईकुड़ी, ये महत्वपूर्ण नहीं है, इसको आप स्किप कर सकते हैं। केंद्रीय यांत्रिक इंजीनियरिंग संस्थान, ये दुर्गापुर में है। दुर्गापुर कहाँ आता है? तो वेस्ट बंगाल में आता है। तो अगर आपको क्या करना है, यांत्रिक इंजीनियरिंग सीखना है तो दुर्गा जी, दुर्गा जी की इंजीनियरिंग एक अलग ही टाइप की थी, वो देवी हैं, उनको सब कुछ आता है। तो ऐसे याद कर लीजिए कि यांत्रिक इंजीनियरिंग अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है? दुर्गापुर में स्थित है। फिर नमक और समुद्री अनुसंधान संस्थान, तो भावनगर, आपको पता भी होगा कि गांधी जी कहाँ से थे, गुजरात से थे, और नमक आंदोलन तो उन्होंने ही किया था। तो केंद्रीय नमक और समुद्री रसायन अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है? भावनगर में स्थित है। फिर भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण, तो राष्ट्रीय राजमार्ग की बात हो रही है, इसका मतलब ये कैपिटल में ही होगा, तो नई दिल्ली। भूभौतिकी अनुसंधान संस्थान हैदराबाद, भूभौतिकी अनुसंधान संस्थान जब हद हो जाती है और हमें कुछ भी नहीं समझ में आता तो हम क्या करते हैं, फिजिक्स का यूज़ करते हैं कि हम भाई धरती का यूज़ करेंगे और उस पर अनुसंधान करेंगे। तो भूभौतिकी अनुसंधान संस्थान कहाँ पर होगा? हैदराबाद में होगा। और नारियल अनुसंधान संस्थान कहाँ पर होगा? कासरगोड में होगा। तो जब आप केसर का दूध पियेंगे, आप केसर की कुल्फी खाएंगे, आइसक्रीम खाएंगे, तो उसमें नारियल तो डलेगा डलेगा। तो केंद्रीय नारियल अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है? कासरगोड में है। I hope आपको ये सारे इंस्टीट्यूट याद हो चुके हैं। और अगर आपको ऐसा लग रहा है कि आपको याद नहीं हुए हैं तो आप एक साइड हाथ रख लीजिए और इसको रिकॉल करिए, आपको डेफिनेटली आपके माइंड में कहीं ना कहीं ट्रिक कनेक्ट होगा और आपको याद आएगा। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं बात करती हूँ खाद्य प्रौद्योगिकी, तो आपको याद आएगा जब आपको ऑप्शन मिलेगा कि मैसूर, हैदराबाद, दिल्ली, तो आपको याद आएगा नहीं यार खाद्य है मतलब मसूर की दाल होगी, मतलब ये कहाँ होगा, मैसूर में होगा। कांच, कांच को हमने रिलेट किया था कोलकाता से। यांत्रिक इंजीनियरिंग, सबसे अच्छी इंजीनियरिंग दुर्गा जी की है, दुर्गापुर। नमक आंदोलन भावनगर गुजरात। ऐसे आपको सब कुछ याद हो गया है, बस आपको दो तीन बार रिवाइज करना है। आप इसी तरीके से टफ से टफ टॉपिक को यदि जल्दी से जल्दी याद करना चाहते हैं तो आप बहुत सारे मैंने ऐसे वीडियोस बनाए हैं जो ट्रिकी हैं, कनेक्टेड हैं, उसी शब्द में आपको ट्रिक मिलेगी, अलग से नहीं पढ़ना है। तो please Vidyashri academy by Pooja को सब्सक्राइब कीजिएगा, अपने दोस्तों तक प्लीज़ शेयर कीजिएगा। Thank you so much. पढ़ते रहिए, खुश रहिए। जय हिंद, जय भारत।